सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, मिस मत करिएगा। देखिए यहाँ पर निफ्टी बैंक है, निफ्टी बैंक के चार्ट को हम ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर बाजार में हुआ क्या है, पहले बाजार नीचे खुलता है और उसके बाद में ये ऊपर वाला जो है तैंतालीस आठ सौ तिहत्तर के हाई को टच करता है, उसके बाद वापस से नीचे आता है और तैंतालीस पाँच सौ पैंतालीस यहाँ पर आता है और यहाँ पर आने के बाद ये इस जगह पे अपना लो बनाता है और उसके बाद तकरीबन सवा दस बजे के आसपास, सवा दस बजे के आसपास बाजार यहाँ से वापस से एक बाउंस बैक मारता है। तो इसका मतलब ये है बाजार पहले ऊपर गया, फिर नीचे आया और यहाँ से सवा दस बजे के आसपास से वापस ऊपर चला गया। इसका मतलब क्या है कि हम कॉल देखते हैं, हम कोई भी कॉल ले लेंगे, कोई भी किसी भी कॉल को ले लीजिए। चलिए मैं लेता हूँ, इस कॉल को ले लेते हैं हम तैंतालीस छः सौ के कॉल को और इसके चार्ट को देखेंगे। अब आप गौर से इस चार्ट को देख लीजिए, ये हाई है और जैसे जैसे बैंक निफ्टी नीचे आया और ये भी कॉल भी नीचे आया, इस तरह से नीचे आया और यहाँ से, यहाँ से इसने ऊपर रेज किया। अब देखिए मेन जो हमने बैंक निफ्टी का चार्ट दिया था, देखिए सवा दस बजे का चार्ट देखा था और यहाँ पर सवा दस बजे ये कॉल तकरीबन नौ सौ पचहत्तर रुपये का था और कितने का हो गया है, एक हज़ार पच्चीस का, यानी कि पचास रुपये का मूवमेंट आपको आ, मिलता है। तो यही मैं, आ, मेरा कहना है कि बाज़ार सवा दस, साढ़े नौ से सवा दस या साढ़े दस बजे के बीच में एक फॉल देता है और जो भी चार्ट डाउन आएगा वो वापस से थोड़ी सी रिकवरी करेगा। ये ज़रूरी नहीं है कि कॉल या पुट ही जाएगा या फिर बैंक निफ्टी ऊपर जाएगा तब भी होगा, नीचे जाएगा तब भी होगा, ऐसा नहीं है। चाहे ऊपर जाए तब, चाहे नीचे जाए, बाज़ार में एक, एक दफ़ा सवा दस, साढ़े नौ से सवा दस के बीच में एक लो बनाएगा ही बनाएगा। चाहे ऊपर जाने वाला होगा पुट साइड में लो बनेगा और नीचे जाने वाला होगा तो कॉल साइड में लो बनेगा और वहां पर आप आराम से एक ट्रेड ले सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि कोई ना कोई वीडियो आपके ज़रूर काम आएगी।